देखिए बजट जो इन्होंने दिया है, इन्होंने बहुत देर कर दी। इस तरह का बजट जो इन्होंने 2014 में जो वादे किए थे, अगर उस समय ही कर देते तो बेहतर हो होता, शायद इकॉनमी थोड़ी बहुत बढ़ जाती। लेकिन अगर हम ध्यान से देखें तो बेरोजगारी पे इस बजट में किसी ने कुछ भी नहीं कहा। और कल की अगर आप खबर देखें तो एनएसएसओ ने कहा है कि आज जो बेरोजगारी दर है वो पिछले 45 साल में सबसे ज़्यादा हो चुका है। उस पर इनके पास कोई आंकड़े नहीं, कोई जवाब नहीं है। अगर आप महिलाओं के लिए देखिए तो महिलाओं को अत्याचार के ऊपर लेके भी इनके पास कोई आंकड़े नहीं है, ना ही किसानों को लेके उनकी आय को लेके या उनकी आत्महत्याओं को लेके कोई आंकड़ा है। आप भुखमरी की अगर भारत में बात करें तो बहुत दुख से कहना पड़ रहा है कि 119 देशों के सर्वे में भारत का 103वां स्थान है, जो कि 2014 में पचपनवां था और 2016 आते आते सत्तानवे पे हो गया था। और अगर 2017 के आप ग्लोबल हंगर इंडेक्स को देखें तो भारत सौवें स्थान पे था। ये बहुत दुख की बात है।
लेकिन जो इनकम टैक्स में छूट दी है तो इससे लगता है चुनावी भाषण है, चुनावी बजट तो दे दिया ना इन्होंने।
ये देखिए, ये ज़रूर ये बहुत लुभावित करने वाला बजट पेश करने की कोशिश की गई है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के छल और प्रपंच को जनता अच्छी तरह से जान गई है। वो जानती है अच्छी तरह से कि ये जो बजट, अंतरिम बजट, लास्ट बजट है इस सरकार का, वो 2019 के चुनाव को देखते गया, देखते हुए दिया गया है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। अगर आज आप देखें तो एक बीएमडब्ल्यू कार अगर कोई खरीदने जाता है बड़ा उद्योगपति तो चार परसेंट टैक्स पे उसको एक कार मिल जाती है, चार परसेंट ब्याज पे। वहीं एक किसान अपना ट्रैक्टर खरीदने जाता है तो उससे बारह परसेंट लिया जाता है। ये कहाँ का इंसाफ है? किसान मांग रहे थे कि कृषि उपकरणों पे और ट्रैक्टर को जीएसटी मुक्त कर दिया जाए, उस पर सरकार ने कोई घोषणा नहीं की। गंगा सफाई पे इन्होंने कोई ज़्यादा बताने की कोशिश नहीं की, गंगा भी साफ नहीं हुई। हमको तो लगता है जैसे 2014 में ये झूठे वादे करके आए थे और उसी तरह से इन्होंने इस तरह से कुछ करने की कोशिश की गई है। और जो बेरोजगार टहल रहे हैं, दो करोड़ नौकरी हर साल देने का वादा किया था, उस पर कुछ नहीं बोले। वहां तो पकौड़े के ठेले और पान की गुमती लगाने के लिए सरकार ने बोल दिया। तो ये जनता अच्छी तरह से जानती है, इससे कुछ होने वाला नहीं है। और 2019 में भारतीय जनता पार्टी किसी कीमत पे आने वाली नहीं।
Thank you.